तो हम बात कर रहे थे वृश्चिक लगन में राहु की महादशा के बारे में। राहु जब आपका वृश्चिक लगन में विभिन्न भावों में स्थित हो तो अपनी महादशा में आपको राहु किस प्रकार के रिजल्ट दे सकते हैं। इस वीडियो में हम अष्टम भाव के बारे में बात कर रहे हैं। अगर आपका राहु आपके लगन चार्ट में अष्टम भाव में स्थित है और अगर राहु की महादशा आ जाती है तो ये महादशा में आपको क्या रिजल्ट मिल सकते हैं। अष्टम भाव में राहु अगर आपका है तो मिथुन राशि में स्थित होगा। मिथुन राशि का जो राहु है वो काफ़ी सडन गेन देगा, आपको बहुत ही ज़्यादा डीप थिंकिंग देगा किसी भी मामले में या किसी भी ऐसे विषय में जहाँ पे नॉर्मल लोगों के लिए उसको समझना काफ़ी कठिन होता है, आप आसानी से समझ जाएंगे। साथ ही जातक अपनी जो एक्सप्लोरेशन है वो करने में काफ़ी माहिर हो सकता है, जातक जांच पड़ताल करने में काफ़ी माहिर हो सकता है। ऐसा जातक बहुत ज़्यादा टैलेंटेड होगा, बट वो टैलेंटेड नज़र नहीं आएगा लोगों को। राहु अष्टम में है तो काफ़ी सडन गेन देगा आपको। और यहाँ आपका राहु है तो वो आपके जीवन साथी की फैमिली से कभी-कभी विवाद करवा सकता है, संबंध बिगाड़ सकता है और हो सकता है कि आपको आपके जो जीवन साथी की फैमिली है उनकी वजह से कुछ बड़ा नुकसान हुआ हो। और ऐसा राहु कुछ हद तक आपको स्पेकुलेटिव गेन देता है, स्पेकुलेशन में लेकर जा सकता है। ऐसा राहु रिलेशनशिप के लिए अच्छा नहीं है, हालांकि धन संपत्ति के लिए काफ़ी अच्छा है, लेकिन कुछ नया सीखने और रिसर्च वगैरह के लिए भी राहु आपको हमेशा सपोर्ट करेंगे। यहाँ अगर राहु स्थित है तो आपके जीवन में फाइनेंशियली काफ़ी उतार चढ़ाव देगा, आपको काफ़ी अनसेटिस्फाइड रखेगा। इसके अलावा कुछ इलीगल तरीकों का भी आप जीवन में इस्तेमाल कर सकते हैं राहु की दशा के दौरान धन कमाने के लिए। ऐसा राहु बार-बार आपको कोई ना कोई चिंता में डालेगा, काम का प्रेशर, काम का बर्डन बहुत ज़्यादा देगा, धन को लेकर और आर्थिक स्थिति को लेकर काफ़ी ज़्यादा चिंता देगा। राहु यहाँ है तो आप हमेशा बहुत जल्दी विश्लेषण कर पाएंगे, बहुत जल्दी निर्णय ले पाएंगे। राहु आपको मेंटली काफ़ी सपोर्ट करता है, बट काम की बोझ की वजह से काफ़ी आपको दिक्कतें भी आएंगी। इसके अलावा अष्टम भाव का राहु है तो निश्चित ही अकल्ट में काफ़ी इंटरेस्ट देगा, नई चीज़ों को सीखने के प्रति काफ़ी इंटरेस्ट देगा, बहुत मिस्टीरियस आपको बनाएगा। इसके अलावा राहु यहाँ है तो आपको बुध को देखना पड़ेगा। अगर आपके चार्ट में बुध अच्छी स्थिति में है तो राहु मोस्टली अच्छा रिजल्ट ही देगा। इसके अलावा आपका शनि अगर चार्ट में मजबूत है तो राहु के जो ज़्यादातर रिजल्ट रहेंगे आपके लिए काफ़ी पॉजिटिव रहेंगे। यहाँ का राहु आपको सडनली धनवान बना सकता है। फैमिली को लेकर ऐसा राहु काफ़ी बार चिंता देता है, फैमिली लाइफ में काफ़ी उतार चढ़ाव भी देता है। इस प्रकार का राहु आपकी लाइफ में सडन ट्रांसफॉर्मेशन लेकर आएगा। ये ट्रांसफॉर्मेशन आपके धन से संबंधित हो सकती है, आपके स्वास्थ्य से संबंधित हो सकती है, आपके करियर से रिलेटेड हो सकती है। ऐसा राहु अपनी महादशा के दौरान आपको विदेश में सेटल कर सकता है। इंट्यूशन पावर को हमेशा ये बढ़ाने का काम करता है। साथ ही राहु क्योंकि बारहवें भाव से भी कनेक्शन बनाता है, इस वजह से आपको फॉरेन से काफ़ी ज़्यादा गेन देगा। आपके जो ओवरसीज कनेक्शन है उनके द्वारा आपको फ़ायदा पहुंचाएगा।
ऐसा राहु सडनली आपकी लाइफ में कुछ ऐसे लोगों को लेकर आएगा जो काफ़ी अननोन लोग हैं और जहां आप लोगों को बहुत जल्दी जान पहचान लेंगे, उन पर बहुत जल्दी ट्रस्ट कर लेंगे। तो राहु का जो प्रभाव है काफ़ी ज़्यादा सेक्रेट तरीके से आपके ऊपर पड़ने वाला है इस केस में। अब राहु अष्टम भाव में है तो थोड़ा सा मिस्टीरियस ही लाइफ रहेगी। आपको आपके जीवन में होने वाली घटनाएं, कभी-कभी कुछ ऐसे उतार चढ़ाव जिनके बारे में आप ज़्यादा कॉन्शियस नहीं रहेंगे, बट वो उतार चढ़ाव सडनली आपके सामने आ जाएंगे। अब डिपेंड करता है आपका बुध कितना मजबूत है और कौन से भाव में बैठा हुआ है। साथ ही साथ यहाँ राहु काफ़ी मजबूत स्थिति में होते हैं। मिथुन राशि का राहु एग्जॉल्टेड होता है, तो आपको ऑलरेडी पता है कि राहु के पास यहाँ बहुत ज़्यादा पावर है। ऐसा राहु हमेशा कुछ सेक्रेट रिलेशनशिप में लेकर जा सकता है। थोड़ा सा मैरिड लाइफ के लिए अच्छा नहीं कहा जाएगा, लेकिन रिसर्च वगैरह या कुछ ना कुछ नई क्रिएटिविटी के लिए ऐसा राहु काफ़ी अच्छा माना जाएगा। फिर हम राहु की दृष्टियों की बात करते हैं। राहु सबसे पहले देखते हैं आपके बारहवें भाव को। बारहवें भाव में जहां सात नंबर राशि यानी तुला राशि है, तो अगर शुक्र मजबूत स्थिति में है, राहु मोस्टली आपको विदेश से गेन देगा ही देगा। लेकिन ऐसा राहु काफ़ी ज़्यादा एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स की तरफ लेकर जा सकता है अगर राहु का संबंध शुक्र से बन रहा हो। तो अष्टम और बारहवां भाव दोनों यहाँ कनेक्ट होते हैं, इस वजह से जातक के पास एक अच्छी हीलिंग पावर हो सकती है, उसका ध्यान जो है अकल्ट की तरफ हो सकता है। ये स्थिति ज़्यादातर आपको तब देखने को मिलेगी जब किसी की लेटर एज में ऐसी दशा आ रही हो। फिर राहु यहाँ बैठे हैं तो आपको आपके ज़्यादातर जो, जो आपके कनेक्शन बनेंगे, आपके जो भी ज़्यादा आपको गेन होगा विदेश से ही होगा, और जातक में क्रिएटिविटी भी ऐसा राहु काफ़ी ज़्यादा भर देता है। तो यहाँ पे बारहवें भाव को देखना मोस्टली अच्छा ही रहेगा आप लोगों के लिए, बट ये स्वास्थ्य के लिए उतना अच्छा साबित नहीं होगा। अगर आपके बुध का संबंध सप्तम भाव से या चतुर्थ भाव से है तो ऐसा राहु आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्थ के इश्यूज देगा और जीवन साथी की हेल्थ के लिए ये अच्छा नहीं रहेगा। फिर राहु बारहवें भाव को देख रहे हैं तो कुछ पारलौकिक अनुभव दे सकते हैं, बार बार जीवन में उतार चढ़ाव आर्थिक रूप से या शारीरिक रूप से दे सकते हैं। कभी-कभी ऐसा राहु बहुत ज़्यादा तनाव देगा और शारीरिक स्थिति के दृष्टिकोण से भी देखा जाए तो काफ़ी उतार चढ़ाव ये देने वाले हैं। फिर देखते हैं ये सेकंड हाउस को। सेकंड हाउस में जहाँ Ketu स्थित होते हैं और Ketu उच्च के स्थित होते हैं आपके, क्योंकि राहु भी उच्च के और Ketu दोनों ही उच्च के स्थित होते हैं, ऐसे में यहाँ फैमिली लाइफ में थोड़ा सा उतार चढ़ाव फिर भी देखने को मिल सकता है। फैमिली के सदस्यों के साथ मोस्टली आपके जो रिलेशन है अच्छे नहीं रहेंगे। राहु का सेकंड हाउस को देखना थोड़ा आंखों के लिए अच्छा नहीं है, आंखों से संबंधित दिक्कतें हो सकती हैं, खान पान से संबंधित बहुत ज़्यादा अनियमित रूटीन आपका हो सकता है। राहु का सेकंड हाउस को देखना वाणी को लेकर दिक्कत करेगा, बहुत ज़्यादा ऑब्सेस्ड वाणी रहेगी आपकी। इसके अलावा कभी-कभी आप दूसरों को अपनी वाणी से बहुत ज़्यादा प्रभावित करेंगे और बहुत ज़्यादा इगोइस्टिक आप लोग हो सकते हो।
फैमिली लाइफ या अपनी लाइफ स्टाइल से ऐसा जातक मोस्टली असंतुष्ट देखा जा सकता है। ऐसा जातक धन का बहुत ज़्यादा प्यासा हो सकता है। वो हालांकि टैलेंटेड बहुत ज़्यादा होगा और उसके पास बहुत सारे अर्निंग सोर्सेज होंगे, उसके बावजूद भी जातक संतुष्ट नहीं होगा अपने जीवन में। इसके बाद राहु देखते हैं फोर्थ हाउस को। राहु जब फोर्थ हाउस पर दृष्टि डालते हैं, ऐसे में आपकी डोमेस्टिक लाइफ को काफ़ी बार ख़राब करते हैं, काफ़ी बार डिस्प्यूट उत्पन्न करते हैं फैमिली के साथ, तो आपका जो गृहस्थ जीवन है वो उतना अच्छा नहीं रहने वाला यहाँ पे। इसके अलावा माता जी के साथ कुछ डिस्प्यूट हो सकते हैं, आपको घर परिवार या अपनी प्रॉपर्टी या घर वगैरह खरीदने के लिए बहुत ज़्यादा खर्चा करना पड़ सकता है। साथ ही राहु फोर्थ हाउस को देख रहे हैं तो आपकी मानसिक शांति को काफ़ी बार डिस्टर्ब करेंगे। फैमिली के साथ कोई ना कोई इश्यू खड़ा हो जाएगा, फैमिली के साथ कोई ना कोई विवाद खड़ा हो जाएगा, इस वजह से भी आपको प्रॉब्लम्स आएंगी। राहु का फोर्थ हाउस को देखना अगर किसी जातक को ये दशा उस समय आती है जब जातक एक स्टूडेंट के रूप में होता है, तो ऐसे में आपके कैरियर को बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब करता है, क्योंकि आपको शुरुआत से ही राहु अपना प्रभाव दिखाना शुरू कर देता है। ऐसे में आपकी स्टडीज़ अच्छे से नहीं हो पाती और उसके बाद उसका जो इम्पैक्ट है आपकी पूरी लाइफ पर पड़ता है। राहु का फोर्थ हाउस को देखना ये आपके मानसिक स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है, घर या संपत्ति के सुख के लिए अच्छा नहीं, कोई ना कोई विवाद आपके होता ही रहेगा परिवार में। इसके अलावा ऐसा जातक हालांकि टैलेंटेड बहुत ज़्यादा होगा, वो अपने बल पे जीवन में बहुत कुछ करेगा, वो साहसी होगा, काफ़ी ज़्यादा रिस्क लेने वाला होगा। ऐसे जातक को हमेशा हिडन गेन होंगे, हमेशा बिना मेहनत किए, बिना ज़्यादा कुछ हार्डवर्क किए जातक को पैसा आएगा, बट वो पैसा भी जो आएगा काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से देखें तो अनस्टेबल वो रहेगा। ऐसे में जातक को बार बार ऐसा राहु चिंता देता ही है। फिर आप ये देख लें क्या राहु का संबंध गुरु जैसे ग्रह से बन रहा है, तो यहाँ राहु ज़्यादातर अच्छे रिजल्ट ही करेगा आप लोगों के लिए। और उसके अलावा डिपेंड करता है कि राहु की दशा आपको कब आ रही है। जैसे किसी जातक को बहुत लेटर एज में ऐसी दशा आ रही हो तो ये ज़्यादातर आपको अकल्ट या रिसर्च में फ़ायदा दे सकती है। तो ये कुछ परिणाम रहेंगे जब भी आपका वृश्चिक लगन में राहु आपके अष्टम भाव में स्थित हो और आपको राहु की महादशा आ रही हो।